Infosys के शेयर्स ने अभी रफ्तार पकड़ी ही थी कि फिर से एक रोड ब्रेकर सामने आ गया और हर बार की तरह शेयर टूटा और साथ में निवेशकों का दिल भी। Infosys पर टैक्स चोरी का आरोप लगा है और ये चोरी एक दो करोड़ की नहीं बल्कि बत्तीस हजार करोड़ रुपए की है। इस खबर का असर शेयर्स पर दिखा और एक अगस्त को Infosys के स्टॉक्स एक दशमलव एक शून्य फीसदी गिरकर अट्ठारह सौ सैंतालीस रुपये और पैंसठ पैसे पर बंद हुए। Directorate General of G S T Intelligence ने Infosys को बत्तीस हजार करोड़ रुपए का टैक्स नोटिस भेजा है। इस नोटिस में कहा गया है कि Infosys ने जुलाई दो हज़ार सत्रह और दो हज़ार इक्कीस बाईस के बीच अपने विदेशी ब्रांच की सर्विसेज पर Integrated Goods and Services Tax यानी आई जी एस टी का पेमेंट नहीं किया है। नोटिस में यह भी कहा गया है कि Infosys ने विदेश में अपने ऑफिस के खर्चों के लिए जो पैसे दिए थे उस पर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के तहत आई जी एस टी चुकाना होगा। तो आइए जान लेते हैं कि सरकार की तरफ से डी जी जी आई ने क्या दलील दी है। असल में जी एस टी के नियमों के मुताबिक सप्लायर की जगह जो सर्विस ले रहा होता है उसे जी एस टी चुकाना होता है। डी जी जी आई की दलील है कि Infosys ने विदेश में अपनी ब्रांच पर हुए खर्चों को इंडिया से अपने एक्सपोर्ट इनवॉइस का हिस्सा बनाया है और एक्सपोर्ट की वैल्यू के आधार पर रिफंड का कैलकुलेशन किया है। डी जी जी आई का मानना है कि इस प्रोसेस के चलते Infosys ने काफी कम आई जी एस टी का पेमेंट किया था। हालांकि Infosys ने डी जी जी आई के आरोपों को पूरी तरह से नकार दिया है। कंपनी ने किसी तरह की गलती होने से भी साफ इनकार किया। स्टॉक एक्सचेंज को दी गई जानकारी में Infosys ने कहा है कि कंपनी ने पूरा जी एस टी चुकाया है। उसने जी एस टी से जुड़े केंद्र और राज्यों के नियमों का पूरी तरह से पालन भी किया है। कंपनी ने कहा कि हमारा मानना है कि नियमों के तहत ये खर्च जी एस टी के दायरे में आता ही नहीं है। कंपनी ने जी एस टी काउंसिल की सिफारिश पर Central Board of Indirect Taxes and Custom की तरफ से जारी सर्कुलर का भी हवाला दिया और कहा कि विदेश में मौजूद ब्रांच अगर इंडियन एंटिटी को कोई सर्विस देती है तो वो जी एस टी के दायरे में नहीं आती है। Infosys के पूर्व सी एफ ओ मोहनदास पई ने इसे टैक्स टेररिज्म बताया है। इसका मतलब ये है कि टैक्स को लेकर डर पैदा किया जा रहा है। पई ने खास तौर से Moneycontrol को बताया कि फाइनेंस मिनिस्ट्री को इस मामले में तुरंत दखल देना चाहिए। ऐसे टैक्स टेररिज्म का काफी असर इंडिया में निवेश पर पड़ता है। Infosys को सितंबर दो हज़ार तेईस में भी जी एस टी का सैंतीस लाख रुपए से ज्यादा का टैक्स नोटिस मिला था, जिसे उसने चैलेंज भी किया था। ये मामला इसलिए भी अहम है क्योंकि Infosys वो कंपनी है जिसकी इंडिया में जी एस टी सिस्टम और इनकम टैक्स प्लेटफॉर्म तैयार करने में एक बड़ी भूमिका रही है। कंपनी को दो हज़ार पंद्रह में जी एस टी टेक्नोलॉजी नेटवर्क को बनाने और मेंटेन करने के लिए पाँच साल का कॉन्ट्रैक्ट मिला था। उसने दो हज़ार इक्कीस में इनकम टैक्स का ई फाइलिंग पोर्टल भी तैयार किया था।
हालांकि तकनीकी दिक्कतों की वजह से दोनों प्रोजेक्ट्स को आलोचना का सामना भी करना पड़ा। डी जी जी आई ने आई जी एस टी एक्ट दो हज़ार सत्ताईस के सेक्शन आठ का इस्तेमाल किया है। इसमें विदेश की ब्रांच को अलग एस्टेब्लिशमेंट माना गया है। इस सेक्शन का यह भी मतलब निकलता है कि Infosys और उसके ब्रांचेस के बीच हुए ट्रांजैक्शन को अलग अलग लोगों के बीच हुआ ट्रांजैक्शन माना जाना चाहिए। इसलिए इन ब्रांचेस की तरफ से दी गई सर्विस को आई जी एस टी एक्ट के सेक्शन दो सबसेक्शन ग्यारह के तहत इंपोर्ट माना गया है। इसलिए Infosys को अपने ब्रांच से हासिल की गई सर्विस पर आर सी एम के तहत आई जी एस टी चुकाना होगा। अब सवाल है कि क्या Infosys को टैक्स मामले में प्रोविजनिंग करनी होगी? तो इस पर कई एक्सपर्ट्स का कहना है कि फिलहाल Infosys को अपने प्रॉफिट से किसी तरह की प्रोविजनिंग करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये एक प्री शो कॉज नोटिस है। कंपनी डी जी जी आई के टैक्स नोटिस का जवाब तैयार कर रही है। Infosys को मिला टैक्स डिमांड का नोटिस बत्तीस हज़ार करोड़ रुपए का है। कंपनी के पास पहले से यानी फिस्कल ईयर दो हज़ार चौबीस के आखिर में चौबीस हज़ार करोड़ रुपए का कैश मौजूद है। Infosys को टैक्स डिमांड नोटिस का असर उसके शेयर्स पर एक अगस्त को दिखा। शेयर्स शून्य दशमलव आठ चार फीसदी गिरकर अट्ठारह सौ बावन रुपये और पैंसठ पैसे के भाव पर बंद हुआ। आज के इस वीडियो में इतना ही। बाकी तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहिए Moneycontrol Hindi के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें और अब व्हाट्सएप के जरिए भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप चैनल का लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।